प्रेस वारता को संबोधित करते हुए कहा कि जब से नेर्चॉंग मेडिकल कॉलेज को कोविट सेंटर का दर्जा दिया गया है यहां पर स्वास्ति सुविधाएं वेहाल हैं और साथ में लगते दूसरे अस्पतालों में प्रेपल स्टाफ ना होने की सूरत में प्रेसों को आईजियम सी शिमला और पीजया रेफर किया जा रहा है जिसके चलती आम जनता सीधे तोर पर प्रभावित हो रही है उन्होंने कहा कि अन्या मेडिकल कॉलेज की तर्ज पर नेर्चॉंग मेडिकल कॉलेज में भी सेक्टर वाइस सेंटर स्थापिक के जाए अन्यता इसे अब दूसरी जगा बदल दिया जाए ताकि आम जनता को मेडिकल कॉलेज की सुध्धा मिल सके जैसा कि आप जानते हैं कि नेर्चॉंग मेडिकल कॉलेज कोविन नाइंटीन सेंटर खोला गया है लेकिन यहां ऑस्पिल की जो ओपीडी है बंद होने से लाखों मरीज जो है परिसानी जिल रहे हैं और कई तो यहां से रैफर करते हैं पेसेंट को डॉक्टर तोस्वक्त रस्ते में ही मल जो है पेसेंट दम तोड़ देता है तो मेरा सरकार और परसासन से यह निवेदन है कि इस मेडिकल कॉलीज को जो ओपीडी है इसको मनलब भाल करें और जल्द से जल्द यहां ओपीडी चालू करें और जो कोविन नाइंटीन सेंटर है इसको कहीं और जगा शिफ्ट करें